कर्पूरं गौरं करुणावतारं संसारी सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ओम नमः शिवाय दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जीवन में बहुत से ऐसे मोड़ आते हैं कि जीवन चलाने के लिए हमें कर्ज लेना पड़ता है और शैतान की आंत की तरह वह कर्ज बढ़ता ही चला जाता है। हम मूल तो क्या उसका ब्याज तक नहीं चुका पाते हैं। लाख प्रयत्नों के बावजूद हम कर्ज चुकाने में स्वयं को असमर्थ ही पाते हैं। तो आज जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ, वह यदि आप सही प्रकार से कर लेते हैं तो 100 परसेंट आपका कर्ज उतारने में आप सफल हो जाएँगे। उपाय है दोस्तों, एक नारियल लें और उस पर चमेली के तेल से और सिंदूर से स्वास्तिक का चिन्ह बनाएँ और उस पर लड्डू इत्यादि कुछ भी भोग रख दें। गुड़, चना कुछ भी रख सकते हैं आप, कुछ भी मीठा हो सकता है। और मंगलवार वाले दिन आपको यह उपाय करना है जिस पर आपने स्वास्तिक लिखा हुआ है सिंदूर से और चमेली के तेल से, उसे मंगलवार वाले दिन शाम के समय हनुमान जी के चरणों में चढ़ाएँ और ऐसा लगातार पाँच मंगलवार करें दोस्तों। यह बहुत सस्ता सा उपाय है पर बहुत कारगर है और अगर आप इसे पूरे विश्वास के साथ करते हैं तो एक दो मंगलवार बीतते बीतते आपको कर्ज मुक्ति के कुछ ना कुछ रास्ते ज़रूर मिलने लगेंगे। आप एक बार इन उपायों को करके देखिए दोस्तों, तो आप पाएंगे कि आपके जो कर्ज है, कर्ज मुक्ति के जो मार्ग हैं वो खुलने लगे। दूसरा उपाय दोस्तों, आप अपने प्रतिदिन के नित्य कर्म इत्यादि से निवृत्त हो जाइए। आपको जो भी आपको सुबह नहाना धोना है और भी कोई काम है वो सारे करने के बाद आप साफ स्वच्छ हो जाएं और स्वच्छ वस्त्र पहन लें। और जितनी आपकी हाइट है, यानी कि जितनी आपकी लंबाई है दोस्तों, उतना लंबा आपको काला धागा ले लेना है और काले धागे को नारियल पर लपेटकर उस नारियल को शनिवार के दिन किसी नदी के पास अथवा बहते हुए पानी के पास ले जाएं। पहले उस नारियल का पूजन आप घर पर कर सकते हैं या फिर आप नदी के तट पर भी नारियल का पूजन कर सकते हैं। इसके बाद उस नारियल को जिस पर आपने काला धागा लपेटा हुआ है अपनी हाइट के बराबर, तो उस नारियल को नदी में बहाते हुए प्रार्थना करें कि मैं इस नारियल के रूप में अपने कर्ज को, अपनी समस्याओं को बहा रहा हूँ और अपने इष्ट देव का ध्यान करें। जितना ही वह नारियल बहकर दूर जाएगा उतनी ही आपकी समस्याएं दूर होती जाएंगी। दोस्तों, यह उपाय भी बहुत कारगर है, आप इसे करके देखिए। और आज का तीसरा और अंतिम उपाय है दोस्तों, सोमवार के दिन किसी वट वृक्ष के पास एक लोटा जल लेकर जाएं और उस जल को वट वृक्ष की जड़ में डालते हुए ध्यान करें कि आप बटकेश्वर महादेव को स्नान करा रहे हैं और उनसे अपने सारे दुख वहाँ पर प्रकट करें। उस वट वृक्ष के पास में जहाँ आप जल चढ़ाते हैं, वहाँ पर बटकेश्वर महादेव के सामने आप अपने सारे दुख प्रकट करें। अपने कर्ज की सारी बातें वहाँ वट वृक्ष के नीचे कहें आप और मन ही मन आप इस काम को कर सकते हैं, मन ही मन अपनी समस्याएं कह सकते हैं। ये उपाय आपको पाँच सोमवार तक लगातार करने हैं दोस्तों। तीसरे अथवा पांचवें सोमवार वाले दिन आपको उस वट की छोटी सी जड़ अपने साथ अपने घर ले आनी है। क्या करना है आपको? उस वट की छोटी सी जड़ अपने साथ अपने घर ले आनी है। क्या करना है आपको कि सोमवार आपको पांच सोमवार लगातार करने हैं और तीसरे या पांचवें सोमवार वाले दिन या तीसरे को या पांचवें को आप उसी वट वृक्ष की जहाँ पर आप जल चढ़ाते हैं उसकी छोटी सी जड़ तोड़कर अपने साथ अपने घर ले आनी है और उस जड़ को अपने पूजा स्थान पर रख दें और एक हफ्ते तक उसे पूजा वाले स्थान पर ही रखा रहने दें। उसके बाद उस जड़ को लाल धागे में बांधकर अपने गले में पहन लें या फिर अपनी जेब में रख लें। अगर गले में पहनना पॉसिबल ना हो, संभव ना हो, तो आप इसे अपने जेब में रख लें। इसे दो ढाई तीन महीने तक अपने पास रखे रहने दें दोस्तों, और आप देखेंगे कि यह जड़ धीरे धीरे स्वयं ही बढ़ने लगेगी और ज्यों-ज्यों ये जड़ बढ़ेगी आप देखेंगे कि आपके घर पर लक्ष्मी का आकर्षण बढ़ने लगेगा और लक्ष्मी की कृपा होने लगेगी। जब लक्ष्मी की कृपा हो जाएगी दोस्तों तो कर्ज से मुक्ति तो फिर मिल ही जाएगी और आपका सारा कर्ज इस तरह से चूक जाएगा। चाहे वह किसी का भी कर्ज हो, आपके दोस्तों का हो, मित्रों का हो, रिश्तेदारों का हो या फिर बैंक का हो। तो दोस्तों यही थे बस आज के उपाय। आपको कैसे लगे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों, अपने जान पहचान वालों को भी शेयर करें, जिससे उनका भी कुछ भला हो जाए। और दोस्तों मैं बहुत जल्दी कुछ ऐसे उपायों की वीडियो लाने वाली हूँ जो मैंने स्वयं किए हैं और उनका बहुत लाभ मैंने लिया है। उन्हीं ज़बरदस्त उपायों को आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूँगी। आज के लिए इतना ही। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए, शेयर कीजिए।